जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं जो आपका अकाउंट dbt से लिंक है या फिर नहीं, या फिर npci से लिंक है या फिर नहीं, ठीक है, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे और कैसे इसको चेकआउट करना है कि हमारा जो सो अकाउंट npci से लिंक है या नहीं, तो इसको कैसे चेक करना है और फिर अगर आपका लिंक नहीं है, ठीक है, तो कैसे इसको सुधार करना है ये भी हम बात करेंगे। इसके इसे जानने का मेन रीज़न ये है कि बहुत सारे स्टूडेंट का जो सो ई कल्याण फाइनल अप्रूव हो जाने के बाद भी जो सो पेमेंट नहीं आता है, तो उसका सिर्फ एक ही रीज़न रहता है कि आपका अगर अकाउंट नंबर आपका npci या फिर dbt से लिंक नहीं है तो फिर प्रॉब्लम होता है और पेमेंट नहीं आता है। सिर्फ ई कल्याण पे ही नहीं बल्कि कोई भी सरकारी फंड का पेमेंट जो से लेने में आपको प्रॉब्लम होगा, ठीक है, पेमेंट नहीं ही आएगा। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले हम आपको बता चेक करने के लिए बता देते हैं, ठीक है, कैसे इसको चेक करना है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, UIDAI के सर्वर पे आपको जाना है। अगर आप इसको फ़ोन पे ट्राई कर रहे हैं तो आप क्या कीजिएगा कि डेस्कटॉप साइट पे कर लीजिएगा फ़ोन को, ठीक है, तो ज़्यादा ईजी आपको समझ में आएगा। आप इस पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे देखिए जो सो UIDAI आएगा लिंक, उस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए माई आधार लिखा हुआ, आप इसको क्लिक कीजिएगा। जब यहाँ पे आप क्लिक किए तो देखिए यहाँ पे जब आप नीचे आइएगा तो एक आएगा adhar service, ठीक है, तो इस पर आपको क्लिक करना है। adhar service पे आने के बाद यहाँ पे आपको सारा ऑप्शन जो है दिख जाएगा। हमको क्या चेक करना है तो देखिए आधार लिंकिंग स्टेटस चेक करना है, ठीक है, कि हमारा आधार किस किस चीज़ से लिंक है। तो यहाँ पे जो सो आपका जो चेक होगा वो देखिए bank account linking status आपका चेक होने वाला है यहाँ से, ठीक है। तो हम इस पर क्या किए, क्लिक किए। यहाँ पे जो सो आपको जो सो आधार नंबर जो सो डालना है। तो चलिए हम लोग सबसे पहले यहाँ पे आधार नंबर डालते हैं। यहाँ पे कैप्चा डालना है, देन आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है, ठीक है। हम आपको ये बताना भूल गए थे कि देखिए आधार लिंकिंग स्टेटस आपको अगर चेक करना है तो आपका जो सो आधार नंबर आपके मोबाइल नंबर से जुड़ा रहना कंपलसरी है। अगर ऐसा नहीं होता तो आप इसको चेक नहीं कर सकते, ठीक है। फिर आपको क्या करना है तो आपको जो सो बैंक में जा कर के आपको चेक करना पड़ेगा कि आपका आधार जो सो लिंक है या फिर नहीं, ठीक है। तो दोस्तों हम यहाँ पे जो सो आप ओटीपी मेरे फ़ोन पे आ चुका है, तो चलिए यहाँ पे हम ओटीपी डालते हैं। आपको फिर इसको सबमिट पे क्लिक करना पड़ेगा।
ओटीपी गलत बताया है तो फिर से डाल लेते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे लिख करके आया हुआ congratulation your Aadhaar bank mapping has been done. इसका मतलब ये है कि हमारा जो आधार कार्ड है, जो npci या फिर dbt एक्टिवेशन होता है, वो हमारे अकाउंट से एक अकाउंट में एक्टिवेट है, ठीक है। और किस में एक्टिवेट है वो भी यहाँ पे हम दिखा देते हैं। देखिए जो मेरा आधार npci जो एक्टिवेट है वो एयरटेल पेमेंट बैंक लिमिटेड में जो है सो एक्टिवेट है, ठीक है। तो अब क्या होगा कि कोई भी मेरा सरकारी फंड का पैसा, ई कल्याण का भी या फिर किसी भी तरह का सरकारी फंड का पैसा जो है वो हमारे एयरटेल पेमेंट बैंक में ही आएगा, चाहे हमारे पास कितना भी बैंक क्यों ना हो। जैसे बैंक ऑफ इंडिया भी मान लेते हैं मेरे पास है, ठीक है, स्टेट बैंक का भी मेरे पास पासबुक है, फिर भी जो पेमेंट जो आएगा वो एयरटेल पेमेंट बैंक में ही आएगा, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपका आ, दूसरे अकाउंट में आएगा, जिसमें आपका npci link रहता है उसी पे जो है पेमेंट आता है। तो आप अभी तक तो हम आपको ये बताएँ हैं कि चेक कैसे करना है, ठीक है। अगर आपका यहाँ पे जो सो ऐसा लिख करके नहीं आ रहा है, ठीक है, कुछ दूसरा दिखा रहा है, तो इसका मतलब समझ जाना है कि आपका जो सो अकाउंट नहीं लिंक है, ठीक है, npci से। तो इसको कैसे ठीक करना, तो देखिए आप अपने बैंक पे जाइएगा, ठीक है, बैंक ब्रांच में, वहाँ पे जाने के बाद जो सो आपको के वाई सी करने के लिए बोलना पड़ेगा, ठीक है। और एक ई के वाई सी होता है, ठीक है, सिर्फ नॉर्मल के वाई सी नहीं बल्कि आपको ई के वाई सी कराना पड़ेगा, क्योंकि ई के वाई सी करने के लिए आपको जो है फिंगरप्रिंट लगेगा, और जब तक आपका फिंगरप्रिंट से के वाई सी नहीं किया जाएगा तब तक आपका जो है सो npci link नहीं होगा आपका अकाउंट, ठीक है। एक नॉर्मल के वाई सी भी होता है, वो सिर्फ आपको फॉर्म सबमिट करने के बाद जो सो नॉर्मल के वाई सी हो जाता है, लेकिन वो नहीं करना है, आपको जो सो ई के वाई सी करना पड़ेगा, ठीक है। और उसमें क्या बैंक क्या करेगा कि आपका जो सो फिंगरप्रिंट भी लेगा, ठीक है, तब जा कर के जो सो आपका जो सो npci link होगा, ठीक है, और नहीं तो फिर आपका पेमेंट लेने में बहुत प्रॉब्लम होगा। अब अगर बात करते हैं कि अगर यदि बैंक आपका ऐसा नहीं करता है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे ब्रांच होते हैं कि नहीं करता क्योंकि इसमें टाइम लगता है, ठीक है, तो क्या करना है कि आपको जो सो एक नया अकाउंट खुलवाना है, और वो जो आप अकाउंट जब खुलवाइएगा तो उसमें क्या करना है कि फिंगरप्रिंट के साथ आपको खुलवाना है। जब आप अकाउंट खुलवा खुलवाएंगे तो आपको आप बोलिएगा उसको, ठीक है, कि हमको जो सो फिंगरप्रिंट से खोल दीजिए मेरा अकाउंट, तो फिर आपका npci या फिर dbt का प्रॉब्लम हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। और जो भी पेमेंट गवर्नमेंट की तरफ से आने वाला है, चाहे वो ई कल्याण हो या फिर किसान योजना, किसी भी तरह का पेमेंट या फिर किसी गवर्नमेंट जॉब का पेमेंट हो, तो वो जो सो आपका उसी बैंक में आएगा।
तो दोस्तों इस वीडियो में हम इतना ही बताने वाले थे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और अगर किसी भी तरह का कोई डाउट अभी भी है तो आप हमको कमेंट कर कीजिएगा, ठीक है, हम आपका उसको रिप्लाई ज़रूर देंगे।